अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे अष्टाशीतितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। भूपीठेन सता तत्र मया तदनुमानव। अनुभूतं नदनदी स्वसंवेदनसंस्थितेः। क्वचिन्मरणसाक्रन्दनारीकरुणवेदनं क्वचिदुत्ताण्डवस्त्रैण महोत्सव महासुखम्। क्वचिद्दुर्वारदुर्भिक्षदुराक्रन्दं दुरीहितं क्वचित् सकलसस्यौघसम्पन्नघनसौहृदम्। क्वचिदग्निमहादाह दग्धदेहोग्रवेदनं क्वचिज्जलप्लवालून पुरपत्तनखण्डकम्। क्वचिच्चपलसामन्त कृतलुण्ठनमण्डलम् क्वचिदुद्दामदौरात्म्यरक्षः पैशाचमण्डलम्। क्वचिज्जलाशयोल्लास बेल्लनोत्पुलकाग्रकम् कन्दरोदरनिष्क्रान्त वातवेल्लितवारिदम्। संविद्बोधोन्नमत्स्वाङ्ग केशोत्थाङ्कुरलोमकम् वारिवाहनविक्षोभ नतोन्नतलसत्तलम्। सशृङ्गभैरवश्वभ्र पुराद्रिवनपत्तनम् संविन्मण्डलसञ्चाल लेखाङ्कमृदुकम्पनम्। क्वचित् सामन्तसंक्षुब्ध सैन्यसंहरणं रणे क्वचित् सौम्यसुखासीन सर्वसामन्तमण्डलम्। अरण्यं क्वचिदाशून्य मुल्लसद्वातझङ्कृति जङ्गलं क्वचिदालून व्युप्तसम्पन्नसस्यकम्। हंसकारण्डवाकीर्णसरः फुल्लाम्बुजं क्वचित् क्वचिन्मरुस्थलस्थूल स्तम्भनार्जुनमारुतम्।
क्वचिन्नदनदीबाह हेलानिकषघर्घरम् क्वचिदङ्कुरकार्याङ्ग सिक्तबीजस्य जृम्भणम्। क्वचिदन्तस्तु कीटास्य मृदुस्पन्दनवेदनम्। मां त्वमेवाशु बुध्येह त्रायस्वेतीव बोधनम्। शाखापरिकराभोगं मृद्भागाङ्गनिपीडनैः मूलजालमवष्टभ्य क्वचित् विटपधारिणम्। अन्योन्यमलमाक्रम्य दिक्तटाङ्गनिपीडनैः क्वचिदद्र्यस्थिनिबिडैर् अर्णवोल्लासवेल्लितम्। शुष्कपल्लवसङ्कोच निबिडाङ्गनिपीडनम् अमर्षणैः करैरार्कैः स्वरसाकर्षणं क्वचित्। शृङ्गमन्दिरमातङ्ग प्रहाराशनिभूरुहां निबिडाङ्गोत्कटस्थैर्य परुषापतनं क्वचित्। निमीलितैक्षणानन्द तनूनाम समाक्रमम् क्वचित् सूक्ष्मतरोल्लेखमङ्कुरोल्लासनं नवम्। मक्षिकायौकमशक निवाससदृशं क्वचित् कुड्यलेश कुभृङ्गारि हलहेलानिकर्षणम्। शीतं शीतविशीर्णाङ्ग जर्जरत्वग्विकीर्णवत् पाषाणीभूतसलिलं क्वचित् परुषमारुतम्। उद्दालीभूतमृद्वङ्ग मज्जदन्तः कृमिव्रजं क्वचिदुद्भवदङ्गादिमूलं जलनिमज्जनम्।
शनैरन्तर्निलीनाम्बु कृताह्लादं बहिश्चर। सोन्नामाङ्कुर रोमौघं क्वचिद्वर्ष विजृम्भितम्। तनुतरपवनविकम्पित कोमलनलिनीदलास्तरणैः विहरणमिव मे विहितं सरोभिरङ्गेषु निर्वाणम्। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने भूमण्डलगतविशेषवर्णनं नाम अष्टाशीतितमः सर्गः। अथ एकोननवतितमः सर्गः। श्रीराम उवाच। पार्थिवीं धारणां बद्ध्वा जगन्ति समवेक्षितुम् सम्पन्नस्त्वमसौ भूमिलोकः किमुत मानसः। श्रीवसिष्ठ उवाच। इदं च मानसं चाहं सम्पन्नः पृथुभूतलम् नेदं न मानसं नैव सम्पन्नो वस्तुतस्त्वहम्। अमानसं महापीठं न सम्भवति किञ्चन। यदसद्वेत्सि यत्सद्वा मनोमात्रकमेव तत्। चिदाकाशमहं शुद्धं तस्य मे तत्पदात्मनः। यच्चिन्मात्रात्मकचनं तत्सङ्कल्पाभिधं स्मृतम्। तन्मनस्तन्महीपृष्ठं तज्जगत् स पितामहः। सङ्कल्पपुरवद्व्योम्नि कचत्येतन्मनो नभः।
एवं सङ्कल्पमात्रं मे मनोमात्रं तदा ततं धारणाभ्याससम्पुष्टं भूमण्डलमिति स्थितम्। नेदं भूमण्डलं तद्वै तदन्यद्धि मनोमयम्। आकाशमात्रकचनमचेत्यं कचनं चितेः। तदेवाकाशमात्रात्म तथा भूतं चिरं स्थितम्। इदं प्रत्ययलब्धत्वान्मानसत्वं समुज्झति। इदं स्थिरं सुकठिनं विततं भूमिमण्डलम्। अस्तीति जायते बुद्धिर्व्योम्नीव चिरवेदनात्। न्यायेनेदमिवानेन न स्थितं वसुधातलम्। इदं चैवैकमेवाद्य सर्गस्याद्यमुपागतम्। यथा स्वप्ने पुरत्वेन चिदेव व्योम्नि भासते तथा चिदेव सर्गादाविदं जगदिति स्थितम्। विद्धि चिद्रूपबालस्य मनोराज्यं जगत्त्रयम्। महीतलादिकं दृश्यमिदं सर्वं च सर्वदा। चिद्रूपस्यात्मनो नान्यः सङ्कल्पस्तन्मयं जगत्। वस्तुतस्तु न सत्यात्म न पिण्डात्म न भासुरम्। दृश्यमस्त्यपरिज्ञातं परिज्ञातं न विद्यते। परिज्ञातं तदेवास्य शृणोषि यदिदं चिरम्। सर्वं चिन्मात्रमाशान्त प्रकचत्यात्मनात्मनि। भूमण्डलात्मदृश्यात्म द्वैतैक्याभ्यां विवर्जितम्।
मणिर्यथा स्वभावेन शुक्लपीतादिकास्त्विषः अकुर्वन्नेव कुरुते चिदाकाशस्तथा जगत्। यतो न किञ्चित् कुरुते न च रूपं समुज्झति। तस्मान्न मानसं नेदं किञ्चिदस्ति महीतलम्। महीतलमिवाभाति चिद्व्योमैव निरन्तरम्। आत्मन्येवातलं व्योम यथामलतलं स्थितम्। स्वभावमात्रकचन तत्तदेव यथा स्थितम्। भूमण्डलमिवात्यच्छं खमेव विशतान्तरम्। इदं भूमण्डलं तच्च द्वयमेतन्महाचितेः। स्वरूपमेव कचति तव स्वप्नपुरं यथा। इदमाकाशमात्रात्म तदप्याकाशमात्रकम्। अज्ञानात्मपरिज्ञानाज्ज्ञानान्नेदं न तत्क्वचित्। त्रैलोक्यभूतजालानां कालत्रितयभाविनां सम्भ्रमः स्वप्नसङ्कल्पो मनोराज्यदशास्थितौ। भूतान्यथ भविष्यन्ति वर्तमानानि यानि च। भूमण्डलानि तान्यत्र सत्ता सामान्यतां गता। अहमेव समग्राणि तेषामन्तर्गतान्यपि। तेन तान्यनुभूतानि तथा दृष्टानि चाखिलम्। चिन्मात्रमेतदजरं परमात्मतत्त्वं शुद्धात्मतामजहदङ्गगतं बिभर्ति। सर्वं यथास्थितमिदं जगदात्तभेदं बुद्धं सदङ्ग न बिभर्ति तु किञ्चनापि।
इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने दृश्यमनोमात्रत्वप्रतिपादनं नाम एकोननवतितमः सर्गः। अथ नवतितमः सर्गः। श्रीराम उवाच। अनन्तरं वदो ब्रह्मन् जगन्ति भवता तदा। भूमण्डलानां हृदये क्वचिद्दृष्टानि नैव वा। श्रीवसिष्ठ उवाच। परात्मजाग्रत्स्वप्नोर्बीमण्डलौघात्मना मया। ततोऽनुभूतं हृदये दृष्टं च परया दृशा। यावत्तथैव सर्वत्र जगज्जालमवास्थितम्। सर्वं दृश्यमयं शान्तमपि द्वैतमयात्मकम्। जगन्ति सन्ति सर्वत्र सर्वत्र ब्रह्म संस्थितं। सर्वं शून्यं परं शान्तं सर्वमारम्भमन्थरम्। सर्वत्रैवास्ति पृथ्व्यादिस्थूलं तच्च न किञ्चन। चिद्व्योमैव यथा स्वप्नपुरम् परमजातवत्। नेह नानास्ति नो नाना न नास्ति त्वं न चास्तिता। अहमित्येव नैवास्ति यत्र तत्र कुतोऽस्ति किम्। अनुभूतमपीदं सत् अहमित्यादिरूपकम् नास्त्येव यदि वाप्यस्ति तद्ब्रह्माजमनामयम्। यत्स्वप्नपुरमेवेदं सर्गादावेव चिन्नभः। अस्तिता नास्ति ते तत्र कीदृशे क्व कुतः स्थिते।
यथाहं दृष्टवांस्तानि जगन्त्यवनिरूपधृक् तथा मया जलीभूय दृष्टं तादृशमेव तत्। वारिधारणया वारि भूत्वा जडमिवाजडं समुद्रमन्दिरेष्वन्तश्चिरं गुलुगुलायितम्। तृणवृक्षलतागुल्मवल्लीनां स्तम्भनाडिषु मृद्वलक्षितमारूढं तवाङ्गेष्विव यूकया। सर्वोत्थानोपमास्तम्भे तच्छेदे वलयोपमा। मृद्व्याकरणा हि गत्येव रचना प्रकृतोदरे। बल्लीतमालतालादिपल्लवेषु फलेषु च विश्रम्य पुष्टया कृत्या रेखाविरचनं कृतम्। मुखेनाविश्य हृदयमृतुवैधुर्यधारिणा हृता विधुरिता भुक्ता लूना देहेषु धातवः। सुप्तं पल्लवतल्पेषु प्रालेयकणरूपिणा तुल्यकालमशेषेषु दिक्षु सर्वास्वखेदिना। नानाह्रदनदीगेहग्राहिणा विरताध्वना विश्रान्तं सेतुसुहृदः प्रसादेन क्वचित् क्वचित्। विदाविदनुसन्धानाज्जडेन तदनाश्रयात् जडाशयेषूल्लसितं जलेनावर्तवर्तिना। मया दुष्कृतिनेवोर्ध्वशिला स्वस्थेन भूभृतां स्वावर्तवर्तिना श्वभ्रपातेषु शतधा गतम्। धूमरूपेण निर्गत्य दारुभ्यो गगनार्णवे कणरत्नेन नीलर्क्षमण्यन्तर्वर्तिना स्थितम्।
विश्रान्तमभ्रपीठेषु विद्युद्वनितया सह। भिन्नेन्द्रनीलनीलेन शेषाङ्गेष्विव शौरिणा। परमाणुमये सर्गे पिण्डरूपेष्वलक्षितं स्थितमन्तः पदार्थेषु ब्रह्मणैवाखिलात्मना। प्राप्य जिह्वाणुभिः सङ्गमनुभूतिः कृतोत्तमा। यामात्मनो न देहस्य मन्ये ज्ञानस्य केवलम्। न मया न च देहेन नान्येनास्वादितात्मयत्। तदन्तर्विवृतं चेत्यमज्ञानाय तदप्यसत्। सर्वर्तुरसरूपेण नानामोदानि दिक्ष्वलम्। भुक्तानि पुष्पजालानि प्रोच्छिष्टं ददतालये। चतुर्दशप्रकाराणां भूतानामङ्गसन्धिषु उषितं चेतनेनेव जडेनाप्यजडात्मना। सीकरोत्कररूपेण रथमारुह्य मारुतम् आमोदेनेव विहितं विमलव्योमवीथिषु। राम तस्यामवस्थायां परमाणुकणं प्रति अनुभूतमशेषेण यथा स्थितमिदं जगत्। अजडेन जडेनेव समया जालया तया। अन्तः सर्वपदार्थानां ज्ञाताज्ञातेन संस्थितम्। जगतां तत्र लक्षाणि नाशोत्पातशतानि च। मया दृष्टानि रूढानि कदलीदलपीठवत्। एवं जगच्चाजगद्वा साकारं वा निराकृति। चिन्मात्रगगनं सर्वमाकाशाधिकनिर्मलम्।
न किञ्चन त्वं च न किञ्चनेदम्। शुद्धः परो बोध इदं विभाति। स चापि नो किञ्चन नापि शून्य माकाशमेवासि विकासमास्व। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने जलजगद्वर्णनं नाम नवतितमः सर्गः। अथ एकनवतितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। ततोऽहमभवं तेजस्तेजो धारणयेद्धया चन्द्रार्कतारकाग्न्यादि विचित्रावयवान्वितम्। नित्यं सत्त्वप्रधानत्वात् प्रकाशाकृतिराजगत्। सर्वं दृश्यमृते सर्व चौरध्वान्तप्रतापयुक्। दीपादिभिः शनैः स्निग्धैर्दशाशतविहारिभिः प्रत्यक्षीकृतसर्वार्थं प्रतिगेहं सुराजवत्। लोकालोके च हृषितैश्चन्द्रार्काद्यंशु रोमभिः परप्रकाशैकरतैर्दूरोत्क्षिप्ताम्बराम्बरम्। अन्धकारस्य दैन्यस्य समस्तगुणनाशिनः दृश्यं सदृश्यमनिशं सर्वस्य गुणशालिनः। तमस्तमालपरशुः परशुद्धिकरं पदं सुवर्णमणिमाणिक्य मुक्तादिजनजीवितम्।
शुक्लकृष्णारुणादीनां नित्यं ज्योत्स्नाङ्गशायिनां पुत्राणामिव वर्णानां सर्वेषां देहदः पिता। घनस्नेहरसं पृथ्व्या रक्षितानलबेधनं गृहं प्रति घनानन्दैर्वृतदीपकपुत्रकम्। दृष्टं पातालकेष्वीषत्तमो रूपेषु पावकम्। अर्धदृष्टं रजोरूपे भूतले भूतमालिते। सत्त्वात्मसु महासत्त्वं नित्यत्वं देवसद्मसु। जगज्जीर्णकुटीदीपः कूपोऽम्भस्तमसोर्महान्। दिग्वधूविमलादर्शो निशानीहारमारुतः। सत्त्वं चन्द्रार्कवह्नीनां कुङ्कुमालेपनं दिवः। केदारं दिनसस्यानां तमोच्छूनामनुग्रहः। नभः काचबृहत्पात्रक्षालनाम्बु समुल्लसत्। सत्ता प्रदतयार्थानां प्रकाशकतयापि च। चिन्मात्रपरमार्थस्य सहोदर इवानुजः। क्रियाकमलिनी भानुर्भूतलोदरजीवितम्। रूपालोकमनस्कारचमत्कारश्चितेर्यथा। नभस्तलगतासङ्ख्यनक्षत्रमणिमालितः। दिनर्तु वत्सराबृंह्य बाडवाग्न्यादिफेनिलः। चन्द्रार्कादितरङ्गान्तरजडं पङ्किलो महान्। बृहद्ब्रह्माण्डखातस्थो नित्यमेकार्णवोऽक्षयः।
हेमादिषु सुवर्णत्वं नरादिषु पराक्रमः। काचकच्यं च रत्नादौ वर्षादिष्ववभासनम्। ज्योत्स्नामुखेन्दुबिम्बेषु पक्ष्मलेक्षणलक्ष्मसु। स्रवत्स्नेहामृतापूरो हाससौहार्दभासनम्। कपोलबाहुनेत्राक्षि भ्रूकरालकलासकः। निजो जेयतया जातो विलासः कामिनीजने। तृणीकृत त्रिभुवन चपेटास्फोटितद्विषाम्। शिरः सुवज्रीकरणं वीर्यं सिंहादिचेतसि। कटुकङ्कटकुट्टाक खड्गसङ्घट्टटाङ्कृतैः। पटुस्फुटाटोपरटि भटेष्वटनमुद्भटम्। देवेषु दानवारित्वं सुरारित्वं सुरादिषु। सर्वभूतेषु सोजस्त्वमुन्नामः स्थावरादिषु। अथ ते मरुवद्भास्वांस्तत्राहमनुभूतवान्। जगदाकाशकोशेषु तेषु तामरसे क्षण। दिगन्तदशनिस्तीर्णैः करजालैर्जगत्खगम् गृह्णदभ्यङ्गमर्कत्वं ग्रामवदृष्टभूतलम्। कामोत्पले कोशचक्रं वाडवं तिमिरार्णवे। ब्रह्माण्डसदने दीपं वृक्षं दिनफलावलेः। रसायनहर्दाकारमिन्दुत्वं वदनं दिवः। निशानिशाचरीहासं विकासं रजनीविशाम्। जगल्लावण्यलक्ष्मीणां सर्वासामुपमास्पदम्। रजनी रोहिणी नारी कैरवाणां परं प्रियम्। नेत्रवृन्दस्य वक्त्रस्य द्युलता पुष्पजालकम् स्वर्गौघमशकव्यूहं तारकापटलं मृदु। वणिङ्मात्रे बडिग्धस्तु तुलातोलनदोलितं रत्नत्वं जलकल्लोलहस्तान्दोलनमब्धिभिः। अब्धाब्धौ शफरावर्तमद्धा गोमञ्जरीगणः। अब्दादौ दावदहनं वैद्युतं द्योतनं तनौ। दारुदारणदुर्बारदीप्तं ज्वलनमाततं यज्ञाग्निदाहकल्याणं विस्फोटकठिनारवम्। कचत्काञ्चनमाणिक्यमुक्तामणिमयं महः। तपस्तां नीतमाक्षिप्य पाण्डित्यमिव पामरैः। बिभ्रान्तं स्तनशृङ्गेषु मुक्ताहारतया तया। असुरोरगगन्धर्व नरनायकयोषिताम्। पादाहतिं गतं मार्गे तिलकत्वं वधूमुखे। खद्योतेन मया लब्धं पश्यावस्थासु चापलम्। क्वचित् विद्युत्तया तेषु शफर्या चार्णवेष्विव। खस्थेषु विकृतं चारु वार्यावर्तविराविषु। क्वचिद्दीपतया नीय कलिका कोमलाङ्गया। अन्तःपुरेषु कान्तानां सुरतालोकनं कृतम्। क्वचित् कज्जलजालस्य ज्वाला कनकदाकृते खेदिना घनकूर्माभं सङ्गेनैव स्वकोटरे। कल्पान्तेषु क्वचित् सर्व जगद्भ्रमघनश्रमात् खे कज्जलासिते लीनं रुद्रेभ इव विद्युता। क्वचिदाकल्पमापीय बाडवाग्नितया जलं जगत्सु गगनेष्वन्ते ननृते जलराशिषु। क्वचिदुल्मुकदन्तेन मया ज्वालाभुजात्मना विलोलधूमावर्तोऽग्र कुन्तलेनाकुलौजसा। पुरपल्लवदाहेषु कबलीकृतजन्तुना कृताः कृताष्टकाष्ठादिपदार्थाः खादनोचिताः। हतेन शस्त्रपाषाणैरयः पिण्डादिवासिना हन्त्रिदाहार्थमुद्गीर्णाः कणकोपलताः क्वचित्। क्वचिन्महाशिलाकोशे पाषाणमणिना मया समस्तभूतादृश्येन स्थितं युगशतान्यपि। श्रीराम उवाच। मुने तस्यामवस्थायामनुभूतं त्वया सुखम् उत दुःखमिति ब्रूहि बोधाय मम मानद। श्रीवसिष्ठ उवाच।
यथा याति नरः सुप्तो जडतां चेतनोऽपि सन्। चिद्व्योम गच्छेद्दृश्यत्वं तथा जाड्यं प्रचेतति। आत्मानं चेतति ब्रह्म पृथ्व्यादीव यदा तदा। सुप्तं जडमिवास्तेऽन्तः स्यादस्य न तदन्यथा। वस्तुतस्तस्य खोर्व्यादि नासद्रूपं न सन्मयम्। द्रष्टृदृश्यमिवाभाति ब्रह्म चैतत्समं स्थितम्। एतत् सत्यपरिज्ञानं यस्योत्पन्नमखण्डितं न तस्य पञ्चभूतानि न दृश्य द्रष्टृविभ्रमः। तदा मयैवं शुद्धेन तत्कृतं ब्रह्मरूपिणा। ब्रह्मरूपादृते किञ्चिदेतत्कर्तुर्न युज्यते। यदा सर्वमिदं दृश्यं जातं ब्रह्म निरामयं तदा ब्रह्मपदस्थेन मयात्मैवैवमीक्षितः। यदा पुनरहं पञ्चभूतानीत्येव भासयन् भवामि जड एवाहं तदा चेतामि किं किल। सुप्तोऽस्मीति दृढं भावं बुद्धवांश्चेतनोऽपि सन्। नैद्रमेवैत्यलं जाड्यं लसच्चेतति किञ्चन। यस्तु ज्ञानप्रबुद्धात्मा देहस्तस्याधिभौतिकः। शाम्यत्युदेति विमलो बोधात्मैवातिवाहिकः। आतिवाहिकदेहेन तेन बोधात्मनाणुना। बृहता वा यथा कामं निर्वाणात्मावतिष्ठते।
बोधदेहेन हृदयं शिलानामप्यभेदिनां प्रविश्याशु विनिर्याति याति पातालमम्बरम्। तस्मान्मया पुरा राम बोधदेहेन तत्तदा। तथा कृतमनन्तेन चिन्मयव्योमरूपिणा। वज्रपाषाणपाताल नभोऽम्बरगमागमान् कुर्वतस्तादृशस्याशु न विघ्न उपजायते। बोधमात्रशरीरेण यावदास्ते जडेष्वसौ। पदार्थेषु तथा भूतस्तावत्तत्रावतिष्ठते। स्वेच्छयैव चलित्वाथ ततोऽन्यत्र प्रयाति चेत्। तत्तत्रैव स्थितिं याति तत्तथैवागतिर्यथा। बोधमात्रं विदुर्देह मातिवाहिकमव्ययम्। इदानीं त्वं तमेवेह बुधोऽनुभवसि स्वयम्। चिन्मात्रव्योमरूपोऽस्मीत्यर्कादाविति बोधतः। आत्मैवास्तमुपानीतः सन्नेवासन्निवात्मना। स्थितं स्वप्नादिजगति तमसेवासतेव च। आवृतेनेव वान्यासामलभ्येन सतादृशम्। तरङ्गलेखयाङ्गारसरितः स्वाङ्गलग्नया मनोराज्यश्रियेवाशु प्रोत्पन्नस्तद्वदेहया। कज्जलालिकया वह्निविपिनः पुष्पशोभया फुल्लस्थलाम्बुजाकारं किंशुकाशोकरूपया।
विततारम्भयाप्युच्चैर्ज्वाला ज्वलत यद्धया। उपोत्थायाङ्गगलितं खललक्ष्म्येव लोलया। तेजस्तयापि परमाणुकणोदरेऽपि दृष्टेत्थमेवमिह राम मया जगच्छ्रीः। अन्या च सा न च चिदम्बरतः परस्मात् स्वप्ने पुराचलगणोऽत्र निदर्शनं वः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने तैजसजगद्वर्णनं नाम एकनवतितमः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasishtha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उत्तरार्ध के 88, 89, 90 और 91वें सर्ग में श्री वशिष्ठ जी के द्वारा जल और तेजस तत्व की धारणासे प्राप्त हुए अनुभवों का उल्लेख इन सर्गों में किया गया है। श्री राम जी ने पूछा, भगवन अब आप यह बताइए कि उस समय आपने विभिन्न भूभागों के भीतर कहीं ब्रह्मांडों के दर्शन किए थे या नहीं? श्री वशिष्ठ जी ने कहा, हे रघुनंदन, पहले शिला में जैसे संपूर्ण जगत देखा गया था, वैसे ही उस समय भूमंडल के सभी स्थानों में मुझे जगत का जाल सा बिछा हुआ दिखाई दिया। वह सारा दृश्यमय प्रपंच द्वैतमय होता हुआ भी वास्तव में शांत अद्वैत ही है।
सभी स्थानों में जगत है और सर्वत्र सबके आधार रूप से ब्रह्म विराजमान है। ब्रह्म सबका अधिष्ठान है। अतः सब कुछ परम शांत चिदाकाश स्वरूप ब्रह्म ही है और सभी अनेक प्रकार के आरंभों से परिपूर्ण है। हे रघुनंदन, यद्यपि यह दृश्य सत और अहम इत्यादि रूप से अनुभव में आता है, तथापि उसका अस्तित्व परमार्थ दशा में है ही नहीं, और यदि है तो वह सब अजन्मा निर्विकार ब्रह्म ही है। मैंने धारणा द्वारा पृथ्वी का रूप धारण करके जैसे वहां नाना प्रकार के जगत देखे थे, वैसे ही जल तत्व की धारणा से जल रूप होकर वहां भी वैसे ही जगत का दर्शन किया। जैसे काट छांट कर स्वच्छ किए गए इंद्र नीलमणि के समान नील वर्ण वाले भगवान विष्णु शेषनाग के अंगों पर भगवती लक्ष्मी जी के साथ विश्राम करते हैं, उसी प्रकार श्याम शरीर वाले मैंने भी बादलों के आसनों पर विद्युन्मयी वनिता के साथ विश्राम किया। रस रूप होने के कारण मैंने जिह्वा संबंधी एक एक अणु के साथ रहकर उत्तम अनुभव प्राप्त किया, जिसे मैं अपने शरीर का नहीं, केवल ज्ञान रूप आत्मा का ही अनुभव मानता हूँ। जल कण का रूप धारण करके हवा के रथ पर चढ़कर मैंने आकाश की निर्मल गलियों में सुगंध की भांति विचरण किया। जल की समता प्राप्त करा देने वाली उस जलमयी धारणा के द्वारा अजड़ होकर भी जड़ जल के जैसा बनकर तथा समस्त पदार्थों के भीतर ज्ञाता रूप से रहता हुआ भी दूसरों के द्वारा अज्ञात होकर रहा।
हे रघुनंदन, तत्पश्चात मैं तेजस तत्व की बढ़ी हुई धारणा के द्वारा चंद्रमा, सूर्य, तारा और अग्नि आदि विचित्र अवयवों से युक्त तेज बन गया। तेज के सदा सत्व प्रधान होने के कारण मैं प्रकाश रूप बनकर चमक उठा। संसार में जितने भी रूप हैं वे सब प्रकाश के ही अंग हैं। अतः सदा प्रकाश की गोद में शयन करने वाले शुक्ल, कृष्ण और अरुण आदि समस्त वर्णों का मैं स्वरूपदाता पिता हो गया। अपने तेजस स्वरूप से मैं दिग्बधुओं के लिए स्वच्छ दर्पण बन गया। रात्रि रूपी कुहरे को नष्ट करने के लिए वायु स्वरूप हो गया। चंद्रमा, सूर्य और अग्नि का तो जीवन सर्वस्व ही था। मैं स्वर्गलोक के लिए कुमकुम का आलेप बन गया। मैं तेज बनकर सुवर्ण आदि सुंदर वर्ण रंग बन गया। मनुष्य आदि में पराक्रम हो गया। रत्न आदि में चकाचौंध पैदा करने वाली कांति बन गया और वर्षा ऋतु में विद्युत का प्रकाश हो गया। तेज की धारणा से तेजोमय होकर मैं उन वृत्र आदि असुरों के मस्तक पर वज्र का प्रहार बन गया, जो अपने थप्पड़ से शत्रुओं का सिर फोड़ डालते थे। साथ ही सिंह आदि के हृदय में पराक्रम बनकर बैठ गया और रणांगण में निर्भय विचरण कराने वाला जो उद्भट पराक्रम वीर पुरुषों के भीतर प्रसिद्ध है, वह भी मैं ही बन गया। तेजस तेजस्विनामहं बलं बलवतां चाहम।
और वह भी साधारण पराक्रम नहीं, अपितु जो कठोर लोह कवचों को तोड़ने वाले खड्गों के परस्पर आघातों से उत्पन्न हुई टंकार ध्वनि से अत्यंत पटु तथा महान आडंबर से युक्त हो ऐसा। सूर्य स्वरूप होकर मैंने दसों दिशाओं में फैले हुए किरण रूपी हाथों से जगत रूपी पक्षी को, जिसके बड़े बड़े पर्वत अंग थे, उसको पकड़ लिया। उस समय मुझको यह सारा भूतल एक छोटे से गांव के समान दिखाई दिया। चंद्रमा के रूप में प्रकट होने पर मेरा आकार अमृत से भरी हुई झील के समान हो गया। मैं द्विलोक रूपी सुंदरी का मुख बन गया। निशा रूपिणी निशाचरी के हास्य के जैसा लगने लगा और रात्रि में यत्र तत्र प्रवेश करने वाले पुरुषों के लिए प्रकाश दीप का काम देने लगा। मैंने अग्नि बनकर दावानल की ऐसी ज्वाला फैलाई कि जिससे लकड़ियों का तत्काल विदारण हो जाता था और मेरी दुर्निवार दीप्ति बढ़ जाती थी। बड़े बड़े काष्ठों के फूटने और फटने से अत्यंत कठोर शब्द उत्पन्न होते थे। यज्ञाग्नि बनकर मैंने हविष्यादि का भी कल्याणकारी कार्य संपन्न किया और कहीं लोहार आदि की प्रयोगशालाओं में मैंने तप्त लोह पिंड आदि के रूप में रहकर हथौड़े आदि से ताड़ित होने पर उन ताड़नकर्ताओं को जलाने के लिए आग की चिंगारियां प्रकट की थीं। श्री राम जी ने पूछा, हे मानदाता मुने, उस अवस्था में आपको सुख का अनुभव हुआ था या दुख का अनुभव हुआ था? यह मुझे मेरी जानकारी के लिए बताइए।
श्री वशिष्ठ जी ने कहा, हे रघुनंदन, जैसे सोया हुआ पुरुष चेतन होता हुआ भी जड़ता का अनुभव करता है, वैसे ही चेतनाकाश अपने संकल्प से दृश्य भाव को प्राप्त होकर जड़ता के जैसा अनुभव करता है। जब ब्रह्म अपने को पृथ्वी आदि के रूप में समझता है, तब सुप्त की भांति जड़ के जैसा बनकर स्थित रहता है। परंतु इसका जो सच्चिदानंदात्मक यथार्थ स्वभाव है, उसका कभी अन्यथा भाव नहीं होता। तेजस्तयापि परमाणुकणोदरेऽपि दृष्टेत्थमेवमिह राममया जगच्छ्रीः। अन्या च सा न च चिदम्बरतः परस्मात्। स्वप्ने पुराचलगणोऽत्र निदर्शनं वः।